व्याध्यवस्था विभागः पश्यान आर्तान प्रतिक्षणम, अष्टांग हृदय सूत्र स्थान बारह बटा पचपन। जी हाँ दोस्तों, FOLLOW UP कितना ज़रूरी है हमारे लिए, ये हमारे वाग्भट जी कई साल पहले अष्टांग हृदय में कह चुके हैं। तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि इस श्लोक का अर्थ क्या है। अष्टांग हृदय सूत्र स्थान में वाग्भट ऋषि कहते हैं कि जो जिस डिपार्टमेंट का विशेषज्ञ है उसे प्रतिक्षण यानी कि एवरी टाइम अपने आर्त अर्थात रोगी का FOLLOW UP करते रहना चाहिए। अब ये सवाल ये है कि FOLLOW UP इतना क्यों ज़रूरी है। देखिए, FOLLOW UP करने से हम अपनी स्टैटिक्स को तैयार करते हैं, अपने रिसर्च के पैरामीटर्स को तैयार करते हैं, हम अपनी प्रतिभा को जानते हैं, हम अपनी कमियों को जानते हैं कि किस क्षेत्र में हमें ज़्यादा अच्छे रिजल्ट मिल रहे हैं और किन क्षेत्रों में हमें और मेहनत करने की ज़रूरत है, जिसके आधार पर हम रोगी को जल्दी से जल्दी स्वस्थ कर सकें। क्यों ज़रूरी है, इसके कुछ बेसिक पॉइंट मैं आपको क्लियर करता हूँ। Number first, improvement of patient. Patient कितना इम्प्रूव कर रहा है इससे ये पता चलता है। नंबर दो, build long life relation between patient and doctor. जब पेशेंट और डॉक्टर के बीच FOLLOW UP होता है तो वो पेशेंट डॉक्टर से काफ़ी लंबे समय तक जुड़ा रहता है और इनके रिलेशन इम्प्रूव होते हैं। Measures effect of medicine, medicine के इफ़ेक्ट को मेज़र किया जा सकता है। Helpful to make research statistics on particular disease, किसी भी एक डिसीज़ पर एक रिसर्च स्टैटिस्टिक्स तैयार करने में हमें सहायता मिलती है। Recurrency of disease in patient, patient में कौन सी डिसीज़ की रिकरेंसी ज़्यादा हो रही है और कितने समय पर हो रही है, क्या आहार विहार लेने से हो रही है, क्या निदान का परिवर्जन नहीं करने से रिकरेंसी हो रही है, या किस निदान का परिवर्जन करने से वो डिसीज़ ठीक हो रही है और कितना परसेंट इम्प्रूवमेंट मिल रहा है। So we should make our follow up plan always, because यह सभी बिजनेस में और किसी भी हेल्प करने में हमारे लिए बहुत लाभकर होते हैं। यदि आप कोई बिजनेस करते हैं या आप अपने क्लिनिक को चला रहे हैं तो डेफिनेटली आप ये मानिए कि आपको FOLLOW UP करना ज़रूरी है। यदि आप FOLLOW UP कैसे किया जाता है इससे संबंधित वीडियो चाहते हैं तो कमेंट करें ताकि मैं उस FOLLOW UP plan को तरीके से आपके सामने फेस कर सकूं। तब तक के लिए मैं Dr. Shailendra sharma आपसे विदा लेता हूं। Stay healthy, stay motivate.